केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार ने 1984 बैच के आईपीएस अधिकारी Samant Goel को खुफिया agency research and analysis wing यानी रॉ का प्रमुख नियुक्त किया है। इसके अलावा आईपीएस अधिकारी Arvind Kumar को इंटेलिजेंस ब्यूरो यानी आईबी का डायरेक्टर बनाया गया है। बताया जा रहा है कि पंजाब कैडर के आईपीएस अधिकारी Samant Goel ने बालाकोट Airstrike की पूरी प्लानिंग की थी। नए Raw chief Samant Goel मौजूदा चीफ अनिल कुमार धस्माना की जगह लेंगे, जो 2.5 साल की शानदार सेवा के बाद रिटायर हो रहे हैं। 1990 के दौर में जब पंजाब उग्रवाद की चपेट में था, तब Samant Goel ने सराहनीय कार्य करते हुए उग्रवाद के खिलाफ कई अभियान चलाए थे। इसके अलावा इंटेलिजेंस ब्यूरो के नए डायरेक्टर Arvind Kumar को कश्मीर मामलों का विशेषज्ञ माना जाता है। फिलहाल इसी विभाग में Arvind Kumar विशेष सचिव कश्मीर हैं। Samant Goel की तरह Arvind Kumar भी 1984 बैच के ही असम मेघालय कैडर के आईपीएस अधिकारी हैं। रॉ के प्रमुख बनाए गए Samant Goel को पाकिस्तान के बालाकोट में हुए सर्जिकल स्ट्राइक को सफलता का अंजाम देने का श्रेय दिया जाता है। उन्होंने साल 2016 में उड़ी के बहुचर्चित सर्जिकल स्ट्राइक की प्लानिंग में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। वह अभी रॉ के ऑपरेशन के हेड के तौर पर कार्यरत हैं। गोयल 29 जून को रिटायर हो रहे रॉ के वर्तमान प्रमुख अनिल कुमार धस्माना की जगह लेंगे। दोनों अधिकारियों की नियुक्ति 2-2 वर्षों के लिए की गई है। केंद्र की मोदी सरकार द्वारा बुधवार को किए गए इन दो महत्वपूर्ण नियुक्तियों के बाद अब सबकी निगाहें आर्मी चीफ के पद पर होने वाली नियुक्ति पर टिकी है। वर्तमान army chief general Bipin Rawat इस साल के आखिर में रिटायर होने वाले हैं।